हेलो स्टूडेंट, मैं पवन भमोरिया उड़ान डिजिटल के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत करता हूं। आज हम फिर से नई चार रिएक्शन लेकर हाजिर हैं। सबसे पहले जो मोस्ट आईएमपी रिएक्शन है वो एल्डिहाइड की रिएक्शन है, रोजनमुंड रिएक्शन। हालांकि इस पर एक वीडियो मैं पहले भी बना चुका हूं, फिर भी हम देखते हैं, इंपॉर्टेंट है इसलिए मैंने उसको रिपीट की है। हम क्या करते हैं, प्राइमरी एमीन लेते हैं, सॉरी एल्डिहाइड की बात कर रहे हैं, रोजनमुंड। हम आर सी ओ सी एल लेंगे, एसिड क्लोराइड लेंगे। इस एसिड क्लोराइड की रिएक्शन हाइड्रोजन से होती है, मतलब इसका रिडक्शन होगा। रिडक्शन होगा PD and BaSO4 की प्रेजेंस में, पैलेडियम एंड बेरियम सल्फेट की प्रेजेंस में, जाइलिन सॉल्यूशन में इसका रिडक्शन होता है। Acid chloride is reduced by PD and BaSO4 in xylene solution. और मैंने आपको इसका स्ट्रक्चर बताया था। स्ट्रक्चर क्या होता है, R C double bond O C L, ये स्ट्रक्चर होता है एसिड क्लोराइड का। तो यहां से ये जो सी एल है और यहां से H, H C L बाहर हो जाएगा और इस सी एल के प्लेस पर क्या आ जाएगा, H आ जाएगा। तो हमको मिलेगा R C H O plus H C L. यहां हम अगर आर के प्लेस पर सी एच थ्री पुट कर दें, C H three C O C L, acetyl chloride, acetyl chloride का रिडक्शन होगा, introduce with hydrogen in the presence of PD and BaSO4 in xylene solution. Acid chloride PD और BaSO4 की उपस्थिति में हाइड्रोजन गैस से, हाइड्रोजन से अपचयित होती है। यहां से H और Cl बाहर हो जाएगा और हमको मिल जाएगा acetaldehyde C H three C H O plus H C L. इस अभिक्रिया को, इस रिएक्शन को हम रोजनमुंड रिएक्शन बोलते हैं। लिखा है acid chloride can be reduced with hydrogen, acid chloride can be reduced with hydrogen into aldehyde, aldehyde में कन्वर्ट हो रहा है in the presence of palladium और platinum as catalyst and BaSO4। ये पैलेडियम या प्लेटिनम यूज हो सकता है और साथ में BaSO4। This reaction is called Rosenmund reaction. और इस रिएक्शन के through only aldehyde is form, हम कीटोन फॉर्म नहीं कर सकते। इसमें एक और बात लिखी है कि जो BaSO4 है ये एक पॉइजन होता है कैटालिस्ट के लिए।
क्योंकि अगर हमारे पास एल्डिहाइड फॉर्म हुआ और उसको हाइड्रोजन मिल गया तो वो रिड्यूस होकर अल्कोहल में कन्वर्ट हो सकता है। तो यहाँ पर BaSO4 जो है वो क्या करता है, पीडी या पीटी की जो कैपेसिटी है, कैटालिटिक पावर है, उसको डिक्रीज करता है, जिसके कारण ये जो एल्डिहाइड है वो अल्कोहल में रिड्यूस नहीं हो पाता। तो लिखा है it prevent further reduction of aldehyde into alcohol. Next reaction लेते हैं, Perkins reaction, most IMP reaction है ये पर्किन्स रिएक्शन। समझते हैं, बेंजल्डिहाइड आएगा यहाँ C six H five C H O. Benzaldehyde is react with acetic anhydride, ये है acetic anhydride in the presence of sodium acetate. Sodium acetate ये सॉल्ट है, तो सॉल्ट की प्रेजेंस में बेंजल्डिहाइड एनहाइड्राइड से रिएक्ट होता है। अब देखिए क्या होगा, रिएक्शन समझते हैं। ये बॉन्ड ब्रेक हुआ, C H three C O O यहां पर रह गया, यहां पर कार्बन के साथ थ्री हाइड्रोजन है, वो एक सिंगल हाइड्रोजन इधर आ जाएगा, तो ये तो कन्वर्ट हो जाएगा C H three C O O H में। यहां से टू हाइड्रोजन रिलीज होंगे, टू, एक इधर जाएगा हाइड्रोजन और एक यहां जाएगा, तो ये हो जाएगा C H three C O O H. तो हमको मिल जाएगा एक तो acetic acid C H three C O O H. दूसरा देखिए क्या होगा, C six H five C H, ये ओ जो है ये कहाँ जाएगा, यहां पर, यहां से क्या टू हाइड्रोजन और यहां से एक ऑक्सीजन। अब रिमेनिंग हमारे पास जो बचा हुआ है उसकी बात करते हैं, C six H five C H, C six H five C H, ये ओ तो यहाँ आ गया। यहाँ पर बेटा क्या था, सी एच थ्री था और सी ओ था। यहाँ से मैंने कहा टू हाइड्रोजन रिलीज हो गए, तो अगर टू हाइड्रोजन बाहर निकल गए तो वन हाइड्रोजन बचा, यहाँ से ऑक्सीजन आ गया, यहाँ से एक रिमेनिंग हाइड्रोजन आ गया। इस कार्बन से कितने हाइड्रोजन फ्री हुए, टू, यहाँ से क्या फ्री हुआ, ऑक्सीजन, दोनों की टू वैलेंसी फ्री हुई, डबल बॉन्ड फॉर्म कर लेंगे। एक तो ये कंपाउंड बनेगा और एक पहले ही बना चुका था मैं C H three C O O H. ये है functional group, it is a alpha carbon, it is a beta carbon. Alpha beta carbon के बीच में अनसेचुरेशन है, डबल बॉन्ड है, then it is called alpha beta unsaturated acid और सिनेमिक एसिड।
क्या लिखेंगे हम? अगर आपको रिएक्शन आती है, देखिए रिएक्शन में बहुत सारा गड़बड़ घोटाला है, तो हम फिर से देखते हैं। Benzaldehyde is react with acetic anhydride in the presence of sodium acetate, then alpha beta unsaturated acid or cinnamic acid is formed. This reaction is called Perkins reaction. अब मैंने क्या समझाया बेटा आपको कि यहाँ कन्वर्ट कहाँ से क्या हुआ, तो मैं सेम रिएक्शन नीचे राइट करता हूं, फिर से राइट करता हूं, आपको समझ में आएगी। देखिए रिपीट कर रहा हूं, सी सिक्स, सॉरी थोड़ा सा डार्क पेन ले लें, C six H five C H O, it is a benzaldehyde. Benzaldehyde is react with acetic, sorry, acetic anhydride, C H three C O C H three C O O in the presence of C H three C O O N A. Okay बेटा, ये यहां से एक बॉन्ड ब्रेक कर दो, ये बॉन्ड ब्रेक हुआ। ओके, यहां से मैंने कहा टू हाइड्रोजन रिलीज होंगे, एक हाइड्रोजन यहां, एक हाइड्रोजन यहां। इसको तो हम राइट कर सकते हैं C H three C O O H, C H three C O O H, ये तो हो गया। अब जो रिमेनिंग है इसमें से टू हाइड्रोजन एक यहाँ आ गया, ये जो ऑक्सीजन है ये भी यहाँ आ जाएगा, तो ये क्या हो गया C H C O O H. इधर क्या है remaining C six H five C H, तो मैं राइट करता हूँ C six H five C H. Okay, यहाँ पर क्या रिमेनिंग है C H C O O H, इसकी वैलेंसी टू फ्री हुई, टू हाइड्रोजन रिलीज, यहाँ से one oxygen release, double bond form करेंगे। ये फंक्शनल ग्रुप, ये alpha carbon, beta carbon, alpha beta unsaturated acid is form, और प्लस में साथ में आ जाएगा C H three C O O H. This reaction is called Perkins reaction. Benzaldehyde on heating with acetic anhydride and anhydrous sodium acetate yields, मतलब फॉर्म होगा, क्या फॉर्म होगा? सिनेमिक एसिड। इसी का दूसरा नाम क्या है? सिनेमिक एसिड या alpha beta unsaturated acid. Next reaction लेते हैं, Cannizzaro reaction. Cannizzaro reaction aldehyde देते हैं पहली बात, और ऐसे एल्डिहाइड देंगे जिनके पास अल्फा हाइड्रोजन प्रेजेंट नहीं होता। अल्फा हाइड्रोजन क्या होता है? तो ये फंक्शनल ग्रुप है एल्डिहाइड में, इससे अटैच कोई कार्बन है then it is called alpha carbon, और इससे अटैच अगर हाइड्रोजन है then it is called alpha hydrogen. ये फंक्शनल ग्रुप, ये अल्फा कार्बन और इससे अटैच हाइड्रोजन अल्फा हाइड्रोजन। ऐसे दो एल्डिहाइड की हम बात करते हैं जो कैनिजारो रिएक्शन देते हैं। ये एसिटल्डिहाइड है जो कैनिजारो रिएक्शन नहीं देता। क्यों नहीं देता? क्योंकि इसके पास अल्फा हाइड्रोजन प्रेजेंट होता है। फर्स्ट हम बात करते हैं फॉर्मल्डिहाइड H C H O.
H C H O formaldehyde जो है वो कंसंट्रेट NaOH की प्रेजेंस में कैनिजारो रिएक्शन देगा। कंसंट्रेट NaOH की प्रेजेंस में टू मॉलिक्यूल रिएक्ट करते हैं, वन का रिडक्शन होता है, सेकंड का ऑक्सीडेशन होता है। जब रिडक्शन होगा तो आपको क्या करना है, एक हाइड्रोजन यहां पर अटैच, रिडक्शन मतलब एडिशन ऑफ हाइड्रोजन और ऑक्सीडेशन मतलब एडिशन ऑफ ऑक्सीजन। तो हाइड्रोजन यहाँ अटैच करेंगे और एक ऑक्सीजन के पास। तो देखिए यहाँ पर हाइड्रोजन होगा तो वन टू थ्री, तो ये सी एच थ्री और वो ओ के साथ एच आ जाएगा। तो जब रिडक्शन होता है एल्डिहाइड का तो फॉर्म होता है एल्कोहल, तो एल्कोहल फॉर्म होगा। यहाँ पर ये रिडॉक्स रिएक्शन है, वन मॉलिक्यूल का रिडक्शन होगा, रिडक्शन के रिजल्ट में हमको अल्कोहल मिलेगा। और इसका ऑक्सीडेशन होगा, ऑक्सीडेशन मतलब ऑक्सीजन ऐड होगा, तो ये कन्वर्ट होगा H C O O H, तो एसिड में कन्वर्ट होगा। लेकिन वो एसिड बेस से रिएक्शन कर लेता है और एसिड बेस से रिएक्शन कर क्या बना लेता है, सॉल्ट। तो हमको यहाँ मिलेगा H C O O N A. तो ये है कैनिजारो रिएक्शन। ये फॉर्मल्डिहाइड देता है। और ऐसा एक कंपाउंड है जो है benzaldehyde, C six H five C H O. इसके टू मॉलिक्यूल रिएक्ट होंगे in the presence of concentrate NaOH। ये क्वेश्चन what happened when में आया हुआ है। What happened when benzaldehyde is treated with 45% of NaOH, तो आपको ये राइट करना था रिएक्शन। इसका क्या होगा बेटा, रिडक्शन। रिडक्शन में क्या बोला मैंने, एक हाइड्रोजन यहाँ अटैच करना है एक ऑक्सीजन के साथ, तो ये C six H five C H two हो जाएगा, ओ के साथ एच आ जाएगा, alcohol is form C six H five C H two O H plus C six H five C O O H आना चाहिए, लेकिन एच के प्लेस पर क्या आ जाएगा, सोडियम, क्योंकि एसिड किससे रिएक्ट कर लेगा, हमारे NaOH से, और क्या बना लेगा, salt. On heating an aldehyde having no alpha hydrogen, having no alpha hydrogen with concentrate caustic alkali NaOH, redox reaction takes place. One molecule of aldehyde get oxidized to give sodium salt of the acid and one gets reduced to give aldehyde. This reaction is called Cannizzaro reaction. Most IMP reaction है, मोस्ट मोस्ट IMP. तो टू मॉलिक्यूल का एक का रिडक्शन होगा, रिडक्शन से अल्कोहल फॉर्म होगा। रिडक्शन में क्या बताया मैंने आपको, कार्बन पर हाइड्रोजन अटैच करना है, ऑक्सीजन पर अटैच करना है, है ना। ऑक्सीजन पर तो अटैच करना ही है हाइड्रोजन, उससे कनेक्टेड कार्बन पर अटैच करना है। तो यहाँ वन टू थे, एक और आ गया, तो कितने हो गए, three C H three O H. इसका क्या होगा, ऑक्सीडेशन। यहाँ पर आपको एक ऑक्सीजन ऐड करना है, तो H C O O H होना चाहिए, लेकिन वो जो एसिड है वो बेस से रिएक्शन करेगा, एसिड और बेस रिएक्ट करके आपको पता है सॉल्ट बनाते हैं।
नेक्स्ट है, नेक्स्ट और आज की हमारी लास्ट रिएक्शन है स्टीफन रिएक्शन। स्टीफन रिएक्शन में हम साइनाइड लेते हैं आर सी एन, सी और एन के बीच में ट्रिपल बॉन्ड आता है, इसका रिडक्शन होगा, रिडक्शन होगा मतलब हाइड्रोजन से रिएक्शन होगी, स्टेनस क्लोराइड की प्रेजेंस में S N C L two और एच सी एल ये मिलकर हाइड्रोजन प्रोवाइड करेंगे। क्या होगा, ये एक ब्रेक हो जाएगा, यहाँ पर H और एक H, तो कुछ इस टाइप का R C H double bond N H और साथ में एच सी एल भी हो सकता है। अगर हम एच सी एल नहीं भी राइट करें तो आसानी से हम इसको इस टाइप से रिएक्ट लिख सकते हैं रिएक्शन। तो पहले हमारा एल्किल साइनाइड जो है स्टेनस क्लोराइड और एच सी एल के थ्रू रिड्यूस होता है और R C H double bond N H इस टाइप का एक कंपाउंड फॉर्म होगा। ये जो कंपाउंड है इसका हाइड्रोलिसिस होगा, इसकी वाटर से रिएक्शन होगी। देखिए R C triple bond N plus two H S N C L two and H C L R C double bond N H, साथ में मैं एच सी एल लिख देता हूँ डॉट एच सी एल। आगे हाइड्रोलिसिस होगा तो हाइड्रोलिसिस बहुत इजी होता है, कुछ नहीं होगा, दोनों bond C double bond O ये ब्रेक हो जाएंगे, इसके साथ आ जाएगा ओ, तो क्या बनेगा R C H O, R C H O plus में क्या होगा, ये देखो जरा एन एच टू और टू एच, तो ये हो जाएगा N H four C L, aldehyde is form. Alkyl cyanide after reduction with S N C L two and H C L give aldehyde on hydrolysis. तो एल्किल साइनाइड का रिडक्शन होगा इसके through S N C L two and H C L, और वो हाइड्रोलिसिस के थ्रू हमको क्या देगा, एल्डिहाइड देगा। ये जो रिएक्शन है इसके थ्रू भी केवल एल्डिहाइड फॉर्म होता है, कीटोन फॉर्मेशन नहीं होता। हम आर के प्लेस पर ये भी राइट कर सकते हैं C H three C triple bond N, reduction होगा, रिडक्शन के लिए हाइड्रोजन प्रोवाइड करेगा कौन, S N C L two and H C L. क्या होगा, ये बॉन्ड ब्रेक होगा एक, यहाँ पर C H three C H double bond N H dot H C L write करेंगे हम, साइड में एच सी एल के बहुत सारे मॉलिक्यूल हैं, एच टू ओ हाइड्रोलिसिस ये ब्रेक होगा, C H three C H O, तो हमको मिल जाएगा main product C H three C H O plus में क्या मिलेगा N H four C L ammonium chloride. ठीक है, तो थैंक यू। आज की हमारी ये जो class है कैसी लगी आप हमें बताएं, और आपके पास भी अगर कोई रिएक्शन है जो आपको नहीं समझ में आ रही तो बिल्कुल हमको कमेंट बॉक्स में लिख कर दें, हम उसका सॉल्यूशन ईजीएस्ट वे में लेकर आएंगे। थैंक्स।